कुछ समय पहले तक रतलाम में पीजा खाना आम बात नहीं थी लेकिन बदलते जमाने, इंटरनेट की दुनिया और जेन जी की जनरेशन में यह एक आम बात हो बही है वे लोग भी जिनकी सुभ़ की शुरुआत बासी रोटी के पोहे के साथ होती थी आज किल पीजा खाने लगे हैं, तो आज इसलिए हम बात करेंगे रतलाम की टॉफ फाइब पीजा शॉप्स के बारे में तो पांचवे नमबर पर हेट डोमिनोज अपने आप में एक बड़ा ब्रांड है और यहां का पीजा भी इस बात पर खरा उतरता है यहां पर आपको लो प्राइस से लेकर हाई फाई प्राइस में भी पीजा मिल जाएगा और साथ ही साथ यह लोग 30 मिट में फ्री पीजा की स्किम भी चलाते हैं तो जल्दी से कमेंट करकर बताईए क्या अभी तक आपने दोमिनोज का फ्री पीजा खाया नमबर चार पर है फूड मोहला न्यू रोड पर गुरुदवारे के सामने मुझूद फूड मोहला में वेसे तो बहुत कुछ मिलता है लेकिन यहां के पीजा के तो के नहीं क्या साथ ही साथ यहां पर हैजीन का भी काफी अच्छे से खयाल रखा जाता है तो अपने मोहले से निकलिए और जाइए फूड मोहला तो अब बात करते हैं इटली की मेरा मतलब है इटेलियन पीजा शॉप लापिनोस पीजा की लापिनोस पीजा आज किसी पेचान का मोताज नहीं है और पूरे भारत के साथ साथ रतलाम में भी इसे बड़े चाओ से खाया जा रहा है महाराजा सज्जन सिंग चोराए के पास मुझूद लापिनोस पीजा और यहां का लुप आपको रतलाम में ही इटली के दर्सन करवा सकता है बशर्ते आपको यहां पर जाना होगा नमबर दो पर है पीजा शटर पीजा शटर की खासेत यह है कि यहां पर आपको बहुती किफायती दाम में बहुती स्वाधित पीजा खाने को मिल जाता है रोटरी गार्डन के पास मुझूद पिज़ा शटर पर आपको साम होते ही पीजा लवर्ज की अच्छी खासी बीड़ देखने को मिल जाती है तो आप चलते हैं नमबर वन पिज़ा शॉप की ओर उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्क्राइब कर लीजिए और कमेंट करकर बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है तो आप बात करते हैं नमबर वन की नमबर वन पर है सामर्या पिज़ा शोपार्टी पर मुझूद सामर्या पिज़ा का टेस्ट काफी यूनिक है और इंटरनेट पर वाइरल होती कई वीडियो में रतलाम के लोगों ने सामर्या पिज़ा को रतलाम का बेश्ट पिज़ा बताया है यहाँ पर आपको बीजा की कहीं वेराइटिया मिल जाएगी और कहना मुश्किल है यहाँ का कौन सा बीजा सबसे अच्छा है क्योंकि यहाँ पर सभी कुछ काफी अच्छा मिलता है तो इसी के साथ आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही केसी लगे आपको यह टोफ फाइफ लेस्ट कमेंट करकर हमें जरूर बताए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेर भी जरूर करें धन्यवाद